तो दोस्तों आज है 17 मार्च 2021 और YouTube की दो नई अपडेट आ गई है। दोनों अपडेट काफी जबरदस्त है। एक जो अपडेट है वो है आपकी मोबाइल की वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन के लिए और दूसरी है यूट्यूब स्टूडियो के लिए। अब मैं आपको दोनों अपडेट के बारे में बताने वाला हूं। आप मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको कौन सी अपडेट ज्यादा अच्छी लगती है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait only tech. दोस्तों यहाँ पे पहली जो अपडेट है ये एक्चुअल में आपके जो मोबाइल की वाईटी स्टूडियो ऐप होती है उसमें आई है। देखिए होता क्या है कि कई बार यूट्यूब में कुछ प्रॉब्लम चलती रहती है, जैसे कोई बग आ गया, कोई एरर आ गया, सब्सक्राइबर अचानक कम हो गए, या मोनेटाइजेशन का जो पैसा होता है हमारा वो काउंट नहीं हो रहा है। ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स यूट्यूब पे कई बार चलती रहती है। तो हम लोग क्या होते हैं, परेशान हो जाते हैं, एक दूसरे से पूछते हैं कि यार ये प्रॉब्लम आ रही है, मेरे तो सब्सक्राइबर अचानक कम हो गए, मेरे सब्सक्राइबर दिखा नहीं रहा है, या यार मेरी वीडियो में थंबनेल नहीं लग रहा है। बहुत सारी ऐसी दिक्कतें आती है और हम एक दूसरे से पूछते रहते हैं और परेशान हो जाते हैं। तो अब क्या है कि यूट्यूब ने यह कहा है कि जो भी यूट्यूब पर एरर आएगा या फिर बग आएगा, जो भी कोई इश्यू आएगा, अगर यूट्यूब को पता चलेगा तो वो जो आपकी एप्लीकेशन है वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन, उसमें सबसे पहले आपके वो दिखाए जाते हैं, सब्सक्राइबर दिखाए जाते हैं, वॉच टाइम दिखाया जाता है, आपके जो अर्निंग है वो दिखाई जाती है, उसके बाद दो तीन वीडियो दिखाई जाती है और नीचे होता है व्यू मोर का ऑप्शन नीले रंग में। उसके नीचे अब यहां पर आपको एक नॉन इशू कार्ड भी दिखाई देगा, जैसा कि आप साइड में देख रहे हैं। ये नॉन इशू जो कार्ड है इसमें जितने भी इशू यूट्यूब पर चल रहे होंगे उसके बारे में आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। यानी अब आपको कोई भी प्रॉब्लम आए यूट्यूब में, कोई भी बग आए, तो आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी और आपको पता चल जाएगा कि यार ये एक्चुअल में यूट्यूब में बग चल रहा है और कुछ ही घंटों में या फिर 24 घंटे में, 48 घंटे में ये अपने आप ही खत्म हो जाएगा। क्योंकि जब यूट्यूब का कोई नॉन इशू होता है, कोई बग होता है, तो वो 48 घंटे या 72 घंटे में अपने आप ही खत्म हो जाता है। तो इससे आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे। अब दूसरी जो अपडेट है वो काफी अच्छी है, वो है यूट्यूब स्टूडियो के लिए। देखिए यूट्यूब स्टूडियो में जब आप एनालिटिक में जाते हैं तो कुछ इस तरह का आपको ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे सब्सक्राइबर के नीचे अब आपको एक ऑप्शन मिलेगा सी लाइव काउंट देखने का। See live count blue colour का, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको एक पूरा चार्ट मिल जाएगा और इस चार्ट से आप ये पता लगा पाओगे कि आपके 500 सब्सक्राइबर किस दिन हुए थे, कौन सी डेट थी वो, या फिर 1000 सब्सक्राइबर किस दिन हुए थे वो कौन सी डेट थी, 10,000 सब्सक्राइबर किस दिन हुए थे कौन सी डेट थी। यानी डेट वाइज आपको शुरू से जीरो सब्सक्राइबर से लेके अब तक जितने भी आपके सब्सक्राइबर कंप्लीट हुए आप पूरा का पूरा मॉनिटर कर पाओगे। अगर आप भूल गए, कोई पूछ रहा यार आपके 1000 सब्सक्राइबर कब हुए थे, जैसे मुझसे कोई पूछे तो इस अपडेट से पहले मुझे नहीं पता था कि मैंने किस दिन 1000 अपडेट जो सब्सक्राइबर है वो पूरे किए थे, लेकिन इस अपडेट से मैं पता लगा पाऊंगा कि यार कौन सी डेट को मेरे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हुए थे या 2000 कंप्लीट हुए थे या 3000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हुए थे। तो यार ये काफी अच्छी अपडेट है कि आप कभी भी अपना पास्ट जाके चेक कर सकते हो कि आपने कितने सब्सक्राइबर किस दिन प्राप्त किए थे। इन दोनों अपडेट में से आपको जो भी अपडेट अच्छी लगी हो कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक करें। इसी तरह के वीडियोज मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।